नमस्ते myself Sant Kumar Meena assistant professor government college Mandphia. आज हम वित्त से संबंधित विचारधाराएँ पढ़ेंगे। वित्त से संबंधित दो कंसेप्ट या दो विचारधाराएँ प्रचलित हैं। पहली है परंपरागत विचारधारा, दूसरी है आधुनिक विचारधारा। परंपरागत <clears throat> विचारधारा के अनुसार वित्त का प्रमुख कार्य कोषों की व्यवस्था करना है। हंट और विलियम के अनुसार वित्त कार्य का प्रमुख उत्तरदायित्व उपक्रम के लिए सर्वाधिक स्वीकारात्मक शर्तों पर व्यवसाय के उद्देश्य के अनुरूप पूंजी की प्राप्ति एवं कोषों का प्रबंध करना है। इस विचारधारा में या परंपरागत विचारधारा में क्या क्या विशेषताएँ हैं या क्या क्या कार्य इसमें सम्मिलित किए जाते हैं? पहला है इसमें कोषों की प्राप्ति। वित्त का प्रमुख कार्य विभिन्न संस्थाओं से संपर्क स्थापित करके उपक्रम के पूर्व में निर्धारित उद्देश्य के अनुरूप विभिन्न स्रोतों से कोषों की पूर्ति की जाती है, कोषों को एकत्रित किया जाता है एवं उनका प्रबंध किया जाता है। दूसरा है प्रासंगिक कार्य। वित्तीय कार्य का संबंध उपक्रम के दैनिक संचालन से न होकर कभी-कभी उत्पन्न होने वाली समस्याओं जैसे कंपनी का प्रवर्तन, पुनर्गठन, विस्तार, समापन आदि से होता है। तीसरा है आंतरिक प्रबंध की अवहेलना। संस्था के आंतरिक प्रबंध की तुलना में विनियोजकों के मार्गदर्शन पर अधिक ध्यान दिया जाता है, अतः इसे बाहरी व्यक्तियों द्वारा उपक्रम में झांकने की विचारधारा भी कहते हैं, क्योंकि विनियोजकों को अधिक आकर्षित करती है। चौथा है दीर्घकालीन वित्त पूर्ति। इसमें वित्त पूर्ति के दीर्घकालीन स्रोतों एवं समस्याओं पर बल दिया जाता है। यह विचारधारा जो परंपरागत विचारधारा है, यह कार्यशील पूंजी की समस्याओं पर विचार नहीं करती, उन पर ध्यान नहीं देती, केवल दीर्घकालीन स्रोतों एवं समस्याओं पर ध्यान देती है। चौथी लास्ट है वर्णात्मक प्रकृति। वित्तीय प्रबंध के विभिन्न पहलुओं का व्यवहार विश्लेषणात्मक होने के बजाय वर्णात्मक प्रकृति का था। इस परंपरागत विचारधारा के अंतर्गत विश्लेषणात्मक कार्य नहीं किया जाता, बल्कि वर्णात्मक प्रकृति या वर्णात्मक पर ज़्यादा विचार किया जाता है। अब बात करें आधुनिक विचारधारा की। आधुनिक विचारधारा के अंतर्गत वर्णात्मक की जगह विश्लेषणात्मक पक्ष पर अधिक जोर दिया जाता है, विश्लेषणात्मक पक्ष पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। आधुनिक विचारधारा के अनुसार वित्त कार्य से आशय व्यवसाय में प्रयुक्त कोषों का नियोजन, प्राप्ति, नियंत्रण और प्रशासन से संबंधित क्रियाओं से हैं। आधुनिक विचारधारा के अंतर्गत निम्न क्रियाओं को वित्त कार्य में शामिल किया जाता है या निम्न कार्य इसके अंतर्गत किए जाते हैं। पहला है इसमें संस्था की पूंजी की आवश्यकताओं का निर्धारण। सबसे पहले ये डिसाइड किया जाता है कि संस्था या संगठन के लिए कितनी पूंजी की आवश्यकता है या कितने कोष की रिक्वायरमेंट है। दूसरा, आवश्यक कोषों की प्राप्ति ताकि अनुकूलतम पूंजी संरचना का निर्माण किया जा सके।
पहले सबसे पहले पूंजी का डिसाइड हो गया कितनी पूंजी की आवश्यकता है, उसके बाद जितनी पूंजी की आवश्यकता है उनका, उनकी प्राप्ति करना। अब उनकी प्राप्ति कहाँ से करें, डेब्ट से करें या इक्विटी से करें, कैसे करें जिससे, या कौन से मिश्रण से करें जिससे कि अनुकूलतम पूंजी संरचना, अनुकूलतम पूंजी संरचना का निर्माण किया जा सके, संस्था में अनुकूलतम पूंजी संरचना स्थापित हो सके। तीसरा है विभिन्न संपत्तियों में कोषों का आवंटन। जो पूंजी आपने एकत्रित कर ली, कोषों की प्राप्ति कर ली, उनको विभिन्न संपत्तियों में किस प्रकार आवंटित किया जाए, किस प्रकार उनमें विनियोग किया जाए। और लास्ट है कोषों के कुशलतम उपयोग के लिए वित्तीय नियंत्रण, ऐसी कौन सी टेक्निक, टेक्निक्स अपनाई जाएं जिनके द्वारा कोषों के कुशलतम उपयोग किया जा सके और लागत को कम से कम किया जा सके। ये चार क्रियाएं आधुनिक विचारधारा के अंतर्गत अपनाई जाती हैं और इनके लिए कोषों का कुशलतम उपयोग करने के लिए वित्तीय प्रबंध को तीन महत्वपूर्ण निर्णय भी लेने पड़ते हैं। वो निर्णय है पहला वित्तीय निर्णय, वित्त पूर्ति निर्णय, दूसरा विनियोग निर्णय और तीसरा लाभांश निर्णय। इन निर्णयों के बारे में अपन कल पढ़ेंगे। ये दो विचारधाराएं थी, परंपरागत और आधुनिक। धन्यवाद।